जयपुर से प्रकाशित अधिकांश समाचार पत्रों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा संसद में दिए गए भाषण, उदयपुर में राज्य स्तरीय महिला सम्मेलन की संपन्न होने और प्रदेश में शीतलहर के चलने से सर्दी के बढ़ने जैसी खबरों को प्रमुखता से प्रकाशित किया है। सबसे पहले रुख करेंगे राजस्थान पत्रिका का। तो राजस्थान पत्रिका ने संसद में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा संविधान पर चर्चा विषय पर भाषण देने की खबर को मुख्य पृष्ठ पर जगह देते हुए लिखा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संविधान के 75 वर्ष की गौरवमयी यात्रा पर चर्चा करते हुए नेहरू गांधी परिवार को लोकतंत्र का गला घोंटने के लिए सवालों के घेरे में खड़ा किया। कांग्रेस पर बार बार संविधान की भावना का हत्या करने का आरोप लगाते हुए मोदी ने कहा कि आपातकाल का पाप देश की सबसे पुरानी पार्टी के माथे से नहीं मिट सकता है। दैनिक भास्कर का रुख करते हैं तो दैनिक भास्कर ने प्रदेश में शीतलहर के चलने से सर्दी के बढ़ने की खबर को प्रमुखता से प्रकाशित करते हुए लिखा है कि बीते 10 दिन से जारी शीतलहर सुबह और शाम गलन का एहसास करवा रही है। इस सीजन में पहली बार 14 शहरों का तापमान 5 डिग्री से नीचे पहुँच गया है। फतेहपुर सबसे ठंडा क्षेत्र बन गया है, जहाँ लगातार चौथे दिन भी पारा माइनस एक दशमलव तीन डिग्री है। मौसम विभाग के मुताबिक दिसंबर के अंतिम सप्ताह में होगी कड़ाके की सर्दी। इस सर्दी से जनजीवन प्रभावित हो रहा है। पंजाब केसरी का रुख करें तो पंजाब केसरी ने उदयपुर में आयोजित हुए राज्य स्तरीय महिला सम्मेलन की खबर को प्रकाशित करते हुए लिखा है कि उदयपुर के राज्य स्तरीय महिला सम्मेलन को मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने संबोधित किया और कहा कि महिलाएँ पहले जो पुरुषों के पीछे हुआ करती थी, वे महिलाएँ अब पुरुषों के कंधे के साथ कंधा मिलाकर चलने लगी है। ये बदलाव भाजपा सरकार में आया है। महिलाएँ आगे बढ़ रही है। महिला सम्मेलन में 12 योजनाएँ सहित 17 प्रकल्पों का मुख्यमंत्री ने वर्चुअली शुभारंभ किया। दैनिक नवज्योति का रुख करें तो दैनिक नवज्योति ने मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के साथ की गई विशेष बातचीत को प्रमुखता से प्रकाशित करते हुए लिखा है कि बातचीत में मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने कहा कि कांग्रेस राज में युवा पेपर लीक, आमजन अपराध से और किसान पानी बिजली की समस्या से परेशान रहे हैं। इन्हीं पर भाजपा सरकार ने सबसे पहले काम करना शुरू किया है। भाजपा सरकार के लिए जनसेवा सर्वोपरि, अंत्योदय और रोजगार विकास लक्ष्य है। हर नागरिक की उन्नति, खुशहाली और विकसित राजस्थान भाजपा सरकार की पहली प्राथमिकता है। राजस्थान पत्रिका का रुख करें तो राजस्थान पत्रिका ने प्रदेश में सरकारी स्वास्थ्य योजनाओं में निजी बीमा कंपनियों के द्वारा की जा रही मनमानी की खबर को प्रमुखता से प्रकाशित करते हुए लिखा है कि सरकारी स्वास्थ्य योजनाओं में बीमा का लाभ देने के लिए निजी कंपनियाँ मनमानी कर रही है, जो मरीजों पर भारी पड़ रही है। 100 प्रतिशत कैशलेस बीमा का वादा किया जा रहा है, लेकिन इलाज के क्लेम में 41 प्रतिशत तक की कटौती की जा रही है।
निजी बीमा कंपनियाँ बिल का 100 प्रतिशत तक भुगतान नहीं करती है। नियम कायदों में उलझकर उपभोक्ता खुद को असहाय महसूस कर रहे हैं। समाचार जगत का रुख करें तो समाचार जगत ने राज्य सरकार की पहली वर्षगांठ के उपलक्ष्य में प्रदर्शनी के आयोजित होने की खबर को प्रकाशित करते हुए लिखा है कि राज्य सरकार की पहली वर्षगांठ प्रदर्शनी कार्यक्रम में मुख्यमंत्री विभिन्न वर्गों को देंगे कल्याणकारी योजनाओं की सौगात। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा आज जयपुर की जवाहर कला केंद्र में राज्य स्तरीय प्रदर्शनी का उद्घाटन करेंगे। साथ ही तीन आवासीय योजनाओं व ई साइन सेवा का भी करेंगे शुभारंभ। पूंछरी का लोठा एवं गोवर्धन परिक्रमा विकास परियोजना का भी होगा शिलान्यास। राष्ट्रदूत का रुख करें तो राष्ट्रदूत ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की 17 दिसंबर को जयपुर के दौरे पर रहने की खबर को प्रमुखता से प्रकाशित किया है। समाचार पत्र लिखता है कि 17 दिसंबर को जयपुर के दादिया में होने वाले कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शिरकत करेंगे। मध्य प्रदेश और राजस्थान आपसी भागीदारी का एक नया इतिहास रचेंगे। दोनों राज्यों के बीच संशोधित ईआरसीपी योजना का क्रियान्वयन शुरू होगा। इसके लिए भारतीय जनता पार्टी तैयारियों में जुट गई है। प्रदेश के बावन हजार बूथों से भाजपा कार्यकर्ता इस सम्मेलन में शामिल होंगे। तो ये थी जयपुर से प्रकाशित प्रमुख समाचार पत्रों की सुर्खियां।